Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So guys, session 5 है answer writing का NABARD Phase 2 and uh, NABARD Phase 2 के अलावा अगर आप आरबीआई ग्रेड बी की भी तैयारी कर रहे हो तो इसमें आपको answer writing में काफी हेल्प मिलेगी, क्योंकि जो ईएसआई प्लस एआरडी का सब्जेक्टिव कंपोनेंट है ना, uh, इसमें जिस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कुछ चुनिंदा अगर सिर्फ आप ये लगा लो agriculture डायरेक्टली किसी क्रॉप से रिलेटेड या वैसा कुछ क्वेश्चन आ गया तो वो अलग बात है कि भाई जैसे फॉर एग्जांपल क्वेश्चन आ गया, uh, how weeds are managed in an agriculture field type कोई क्वेश्चन आ गया, तो वो स्पेसिफिकली agriculture का है, वो सिर्फ नाबार्ड में आएगा। उसके अलावा जो क्वेश्चंस हैं, अ, जो जनरल क्वेश्चंस हैं वो डेफिनेटली आपके आरबीआई में भी पूछे जा सकते हैं, ईएसआई का क्योंकि पार्ट बनता है डेफिनेटली। अब जैसे क्वेश्चन है कि अगर एमएसपी पॉलिसी को रिव्यू करना है तो डेफिनेटली ये आरबीआई ग्रेड बी के एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, है ना, तो वहां पर भी आपको हेल्प मिलेगी। एंड मैं आपके आंसर्स को भी रेगुलरली रिव्यू कर रहा हूँ। कभी कभार हो सकता है आधा दिन एक दिन डिले हो जाए आंसर रिव्यू होने में, बट होगा जरूर, डोंट वरी अबाउट that. तो वो, अ, डिटेल्ड, अ, रिव्यू आपको टेलीग्राम के ऊपर मिल जाता है, जो भी बच्चा मुझे आंसर भेजता है। तो सेशन 5 है आज। आज हमने एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करना है जो मैंने आपको पिछले सेशन में दिया था, और इस सेशन के एंड में भी एक और क्वेश्चन दूंगा जिसको आप अटेम्प्ट करके मुझे टेलीग्राम के ऊपर सेंड कर सकते हो। इवन ये वीडियो देखने के बाद, ये लेक्चर देखने के बाद आप ये वाला जो क्वेश्चन हमने इसमें डिस्कस करना है वो भी आप मुझे भेज सकते हो, उसको भी हम रिव्यू कर देंगे, कोई इशू नहीं है। ऑब्जेक्टिव पार्ट के लिए 2000 प्लस नॉन वीडियो mcq कोर्स है, 50% ऑफ लगाकर, लगाने के बाद आपको अराउंड 300 रुपीज का ये कोर्स पड़ता है। 2000 से ज्यादा इसके अंदर agriculture के क्वेश्चंस हैं and the questions are increasing, ठीक है। तो soon will be at the stage of 3000 and 4000 plus also, so it's the right time to purchase it. Happy 50 code use करें एंड 50% ऑफ आपको मिल जाएगा। तो क्वेश्चन जो हमको डिस्कस करना था दोस्तों वो था एमएसपी पॉलिसी को रिव्यू करना है। 600 वर्ड्स का क्वेश्चन, 15 मार्क्स, पिछले साल के नाबार्ड के सब्जेक्टिव क्वेश्चंस में ये आया था। अब ये बड़ा ही एक ओपन एंडेड सा क्वेश्चन है। जब आपको इस तरह का क्वेश्चन है ना, ये काफी ओपन एंडेड है। वैसे बच्चों को अल्टीमेटली ओपन एंडेड मैं इसको क्यों कह रहा हूं, क्योंकि बच्चों को समझ नहीं आता है कि इसके अंदर हम लिखें क्या। जैसे मैंने एक दो जो आंसर्स टेलीग्राम के ऊपर आए मैंने चेक किया, अब उसमें जो उन्होंने पॉइंट्स बच्चों ने लिखे थे वो पॉइंट्स गलत नहीं थे, लेकिन अपने पास देखो एक लिमिटेशन है कि एमएसपी पॉलिसी के ऊपर लिखना चाहो तो आप ब-, 2000 वर्ड का एसे भी लिख सकते हो, कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। 2000 वर्ड का एसे भी मैं आपको बता सकता हूं कि आप लिख दो, लेकिन अल्टीमेटली इसके अंदर मल्टीपल चीजें हैं लिखने वाली। अब आपके लिए मोस्ट आइडियल एक रिव्यू की जब बात हो रही है, रिव्यू किसी भी पॉलिसी को रिव्यू करने को जब वो कह रहा है ना, तो एक चीज ये समझ लो कि वो जानना चाहता है कि इस पॉलिसी के ऑब्जेक्टिव क्या हैं, ठीक है, वो जानना चाहता है कि इस पॉलिसी से क्या एडवांटेज हो रहा है, उस एडवांटेज को सपोर्ट करने के लिए आपके पास कुछ डाटा होना बहुत इंपॉर्टेंट है। वो जानना चाहता है कि इस पॉलिसी के अंदर कमियां क्या हैं, खामियां क्या हैं, ठीक है, तो इस पॉलिसी के अंदर लिमिटेशंस क्या हैं या प्रॉब्लम्स क्या हैं, वो ये भी जानना चाहता है। तो ये, अ, मेजर चीजें हैं जब भी आपको वो पॉलिसी रिव्यू, अ, करने की जब बात करता है। जैसे मैं जब आंसर चेक कर रहा था उसमें, अ, for example Sonal, she is a student on Telegram, तो सोनल, अ, मैं डायरेक्टली आपको, अ, यहाँ पर अगर मैं किसी का नाम लेकर के बोल रहा हूँ ना तो मैं, अ, वो मत चीजों को बेटर समझाने के लिए, तो जैसे सोनल का आंसर था आप टेलीग्राम पे जाकर के देख सकते हैं, उसका रिव्यू भी मैंने डाल दिया। बाकी बच्चों के आंसर्स के रिव्यू देखोगे तो उससे भी आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। तो उसके अंदर बेसिकली हुआ क्या कि आपने पॉलिसी को जब रिव्यू करने तो उसमें वो ये नहीं पूछ रहा कि इसकी टेक्निकलिटीज हमको बताओ, ठीक है, वो टेक्निकलिटीज के बारे में नहीं जानना चाहता। ऑलराइट, वो मेन, वो अगर टेक्निकलिटीज के बारे में पूछना होता तो वो आपसे क्वेश्चन पूछता how does the MSP policy work और एक्सप्लेन द एमएसपी पॉलिसी। उसने यहाँ पर आपको रिव्यू करने को बोला है, ठीक है, यहाँ पर वो आपसे आपका रिव्यू जानना चाहता है कि यार इस पॉलिसी के बारे में तेरे को कैसा लगता है। अगर मैं इसको हिंदी में ट्रांसलेट करूं तो मेनली क्वेश्चन को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो सब्जेक्टिव जब आंसर लिखने होते हैं ना, सब्जेक्टिव आंसर के अंदर एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज ही ये होती है कि क्या आपने क्वेश्चन को समझा, क्योंकि आधी लड़ाई वहां पर हो जाती है। आधे जो बच्चों के आंसर गलत हो जाते हैं वो इसीलिए हो जाते हैं क्योंकि हमने क्वेश्चन को सही नहीं समझा। तो क्वेश्चन को सही समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब अगर हमें एमएसपी पॉलिसी का रिव्यू देना है, इंट्रोडक्शन के अंदर आप एमएसपी, अब मैं यहाँ पर आपको काफी सारा, अ, वर्ड्स दूंगा, नॉट एग्जैक्टली 600 वर्ड का आंसर नहीं दे रहा हूं मैं यहाँ पर आपको, मैं आपको पॉइंट्स दे रहा हूं यहाँ पर जो आप लिख सकते हो, उसको आपको समराइज करके अल्टीमेटली आंसर में डाल करके मुझे आंसर लिख करके भेजना है, ठीक है। तो एमएसपी सबसे पहले तो इंट्रोडक्शन में एमएसपी को डिफाइन कर दो, थोड़ा सा एमएसपी के बारे में लिख दो ताकि एग्जामिनर को पता चल जाए कि हाँ भाई बच्चे को एमएसपी के बारे में पता है। तो एमएसपी क्या है, एक तरह का मार्केट इंटरवेंशन है, सरकार डायरेक्टली इंटरवीन कर रही है, फ्री मार्केट वाला सिस्टम नहीं चल रहा है यहाँ पर। फ्री मार्केट क्या होती है, जहां पर सरकार की कोई इंटरवेंशन नहीं होती, जहां पर प्राइसेस जो है वो डिमांड और सप्लाई के हिसाब से चलते हैं। पर एमएसपी में क्या है, एमएसपी में सरकार ने इंटरवीन कर दिया एक प्राइस दे करके, ठीक है। और ये क्यों करती है सरकार, ताकि जो एग्रीकल्चरल प्रोड्यूसर्स हैं, जो हमारे यहाँ पर फार्मर्स हैं, स्पेशली, स्पेशली जो स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स हैं, उनको एक काइंड ऑफ इंश्योरेंस प्रोवाइड किया जा सके। अगर farm prices demand and supply के मैकेनिज्म की वजह से अगर फार्म प्राइसेस में शार्प फॉल आता है तो उनको प्रोटेक्शन दी जा सके। अब मार्केट मैकेनिज्म से फार्म प्राइसेस में शार्प फॉल क्यों आएगा? फॉर एग्जाम्पल बम्पर प्रोडक्शन हो गई, ठीक है। बम्पर प्रोडक्शन से मतलब क्या हुआ कि मार्केट में एकदम से क्या होगा, सप्लाई बढ़ जाएगी। डिमांड और सप्लाई का कानून क्या कहता है कि अगर डिमांड सेम है।
और सप्लाई एकदम से बढ़ गई, डिमांड सेम है और सप्लाई एकदम से बढ़ गई, तो अल्टीमेटली क्या होगा, प्राइसेस गिर जाएंगे, है ना। तो उस तरह की कंडीशन से या इस पर्टिकुलर सिचुएशन से फार्मर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए एमएसपी पॉलिसी अनाउंस की जाती है। उसके बारे में थोड़ा सा एमएसपी के बारे में और बता सकते हो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अनाउंस करती है इसको सोइंग सीजन के, अ, बिगनिंग में फॉर सर्टेन क्रॉप्स, एंड, अ, ये कि, अ, ट्वेंट, अ, जो है, अ, सीएसीपी, जिसको हम commission for agriculture cost and prices है, उसकी रिकमेंडेशन पे इसको अनाउंस किया जाता है, ठीक है। इसके अंदर आप, अ, ये वाला पॉइंट बेटा पीछे डाल देना, ये वाला पॉइंट पीछे डालना है, अ, इस सेकंड पॉइंट के साथ कि एमएसपी जो है 22 मैंडेटेड क्रॉप्स के लिए अनाउंस किया जाता है और एफआरपी अनाउंस किया जाता है शुगर केन के लिए। इन 22 में खरीफ, रबी, कमर्शियल क्रॉप्स हो सकते हैं। अब जैसे अगेन मैं सोनल का एग्जांपल लूंगा क्योंकि एमएसपी के ऊपर सोनल का आंसर आया था। अब सोनल आपने यहाँ पर क्या किया, if you are listening to me, आपने ना यहाँ पर इन 22 क्रॉप्स के नाम मेंशन कर दिए, ठीक है। तो अल्टीमेटली देखो वो गलत नहीं है, जैसे कि मैंने बताया ना ये बड़ा ओपन एंडेड क्वेश्चन है, इसके अंदर आप बहुत कुछ लिख सकते हो, उसको कोई गलत नहीं बोल सकता अनटिल एंड अनलेस आपके फैक्ट और आपके कंसेप्ट क्लियर ना, उसको कोई गलत नहीं बोल सकता। लेकिन अब यहां पर आपको ये क्रॉप्स को मेंशन करने की जरूरत थी नहीं, ठीक है, यहां पर आपको क्रॉप्स को मेंशन करने की जरूरत थी नहीं। ऑलराइट, इसके अंदर आप ये पॉइंट जरूर डाल सकते थे कि it includes food grain crops, इसके अंदर फूड ग्रेन्स भी हैं और इसके अंदर जो है कोर्स सीरियल्स भी हैं। तो एक बैलेंस, क्योंकि आप यहां पर क्या रिप्रेजेंट करने की कोशिश कर रहे हो कि हाँ यार सरकार एक बैलेंस बनाने की कोशिश कर रही है जो क्रॉप्स हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक दो टाइप ऑफ क्रॉप्स को ही एमएसपी मिल रहा है, बैलेंस क्रिएट करने की कोशिश कर रही है। बट मेंशन करनी आपके देखो ना अराउंड, अ, 22 क्रॉप मतलब कि 22 नाम आपके, अ, बच जाते हैं और फिर वो याद करने में भी उसमें स्ट्रेन पड़ता है। गलत नहीं है बट अवॉइड करा जा सकता है। मेजर ऑब्जेक्टिव क्या है, फार्मर को सपोर्ट करना ताकि उसको डिस्ट्रेस सेल ना करना पड़े। डिस्ट्रेस सेल क्या होता है, जो एक तरह से मजबूरी में बेचना पड़ता है कम दामों में क्योंकि उसको पैसा चाहिए। ऐसा तो है नहीं ना किसान के घर में पैसा रखा है कि वो अपने आगे का काम चला सकता है, वो तो बेचारा इस बार की फसल बेचेगा तो अल्टीमेटली उसके पास अगली साल की फसल की तैयारी करने के लिए पैसा आएगा, तो वो मजबूरी में उसको फिर बेचना पड़ता है। लेकिन एमएसपी इस चीज को अवॉइड करती है क्योंकि वो एक प्राइस सपोर्ट उसको दे रही है कि इससे कम दामों में तुझे बेचना नहीं पड़ेगा, सरकार खरीद लेगी। Okay, now in case the market price of commodity falls below the announced minimum price due to bumper production and glut in market, government agencies purchase the entire quantity offered by the farmer at the announced minimum price. तो ये सिंपल सी एमएसपी की इंट्रोडक्शन आप इसमें लिख सकते हो, ठीक है। उसके बाद बॉडी के ऊपर आ जाओ। अब रिव्यू करने को कहा है तो एक हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है एमएसपी के बारे में। तो देखो मिड 1970s तक सरकार जो है दो एडमिनिस्टर्ड प्राइसेस अनाउंस करती थी। जैसे एमएसपी है ना, वैसे एक और प्राइस होता था प्रोक्योरमेंट प्राइस, इसको हम बोलते हैं एडमिनिस्टर्ड प्राइस क्योंकि सरकार अनाउंस कर रही है।
एमएसपी में क्या होता था, एमएसपी में तो सरकार एक प्राइस फिक्स कर देती थी, सरकार एक प्राइस फिक्स कर देती थी, तो एक तरह से लॉन्ग टर्म फार्मर को गारंटी मिल जाती थी कि हाँ यार मेरा प्रोड्यूस, मेरी फसल चाहे जैसी मर्जी हो, डिमांड सप्लाई जैसी मर्जी हो, मेरी फसल के लिए सरकार मेरे को इतना पैसा तो दे ही देगी। तो इससे क्या है ना, फार्मर इनकरेज रहता था कि हाँ यार मैं इन्वेस्टमेंट कर लेता हूं agriculture के अंदर, कोई दिक्कत नहीं है, सरकार मेरे साथ खड़ी है, वो मेरे को पैसा दे देगी, मेरी क्रॉप का ये पैसा एमएसपी सरकार हर साल अनाउंस करती है। और ऑन एन एवरेज फार्मर को आइडिया भी लग ही जाता था कि यार इस साल ये अनाउंस हुआ है तो अगले साल भी इससे कम तो क्या ही होगा, या तो इतना ही रहेगा या थोड़ा बढ़ेगा, तो टेंशन नहीं रहती थी एक, ठीक है, कि अगर मार्केट का रेट गिर गया नीचे तो सरकार एमएसपी पे मेरे से क्रॉप खरीद लेगी। दूसरा क्या होता था, प्रोक्योरमेंट प्राइस होता था। प्रोक्योरमेंट प्राइस मेनली होता था खरीफ और रबी क्रॉप्स के लिए, और ये मेनली वो प्राइस होता था जिसके ऊपर एफसीआई यानी कि फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया जैसी जो एजेंसीज हैं वो खरीदी करती थी किसानों से। ये एफसीआई जो खरीदी करता था ना, ये मेनली खरीदी करता था पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के लिए, जो आ, सरकार बेसिकली बिलो पॉवर्टी लाइन या आ, जो गरीब आ, या पुअर कैटेगरी जिसको हम बोलते हैं, जो लोग आते हैं उनको ताकि सस्ते दामों में डिस्ट्रीब्यूट किया जा सके, उसके लिए एफसीआई ये प्रोक्योर करता था प्रोक्योरमेंट प्राइस के ऊपर। और ये प्रोक्योरमेंट प्राइस हार्वेस्ट के बाद अनाउंस होता था। अब प्रोक्योरमेंट प्राइस जो है जनरली जो ओपन मार्केट प्राइस होता था, जो बाजार का रेट है, ठीक है, जो मार्केट का रेट है, जो मंडी का रेट है, उससे कम होता था, लेकिन एमएसपी से ज्यादा होता था। बाजार के रेट से कम होता था लेकिन एमएसपी से ज्यादा होता था। अब ये देखा गया कि यार ये दो दो जो रेट्स अनाउंस हो रहे थे ना, बड़ी कंफ्यूजन क्रिएट कर रहे थे, ठीक है। कुछ समय तक तो सरकार ने दोनों रेट अनाउंस किए, दोनों के बीच में कुछ कुछ डिफरेंस भी होता था। जैसे राइस के लिए एक प्रोक्योरमेंट प्राइस अनाउंस होता था, एक एमएसपी अनाउंस होता था, बट लोग या फार्मर क्या ज्यादा डिमांड कर रहे थे कि हमें एमएसपी चाहिए, ठीक है, कि हमें एमएसपी पे ही आप दो, क्योंकि एक वो लॉन्ग टर्म सिक्योरिटी वाला एलिमेंट उसके अंदर था, ठीक है। तो अल्टीमेटली सरकार ने बोला कि यार चलो हम 1975-76 से सरकार ने बोला कि हम सिर्फ एक ही प्राइस को फॉलो करेंगे and that will be MSP, ठीक है। तो ये एक तरह से आप इसमें हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव डालोगे। अब बॉडी के अंदर नेक्स्ट आप पॉइंट डाल सकते हो कि सीएसीपी क्या चीजें ध्यान में रखता है वाइल रिकमेंडिंग एमएसपी। तो उसके अंदर आप डाल सकते हो कि यार उसमें इंपॉर्टेंट फैक्टर्स आ जाते हैं, जैसे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आ गया, ओवरऑल डिमांड सप्लाई सिचुएशन क्या है डोमेस्टिक मार्केट में, वर्ल्ड मार्केट में, डोमेस्टिक और इंटरनेशनल प्राइसेस क्या है, inter crop prices, price parity कितनी है, दो फसलों के बीच में, दो अलग अलग फसलों के बीच में कितना प्राइस डिफरेंस है, terms of trade between agriculture and non agriculture sector, लाइकली इफेक्ट क्या होगा बाकी की इकोनॉमी पे, क्योंकि देखो agriculture के अंदर मेजर इंडिया की पॉपुलेशन इन्वॉल्व है, ठीक है, और जीडीपी में भी एक मेजर कंट्रीब्यूशन है, one of the major contribution है, not the highest but one major contribution. तो agriculture के अगर अंदर कुछ हो रहा है तो उससे पूरी की पूरी इकोनॉमी के ऊपर होगा, ठीक है। और प्लस 2018 से मैंने आपको पिछले एक लेक्चर में भी बताया था कि 2018 से सरकार ने कह दिया कि कम से कम 50% जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आई है, जितना किसान का खर्चा हो रहा है प्रोडक्शन पे, उससे कम से कम 50% ऊपर तो एमएसपी अनाउंस करना ही है। यानी कि अगर 100 रुपए का सर खर्चा आया है किसान को तो एमएसपी कम से कम 150 रुपए होना चाहिए, ये सरकार ने रूल बना दिया है। तो इन सब बेसों पे, बेसिस पे सीएसीपी जो है एमएसपी अनाउंस करता है, इसको मेंशन कर दोगे। अब इसके अंदर नेक्स्ट आप डाल सकते हो कि प्राइसिंग पॉलिसी के इफेक्ट क्या होते हैं, एमएसपी जैसी प्राइसिंग पॉलिसी के इफेक्ट क्या होते हैं। सबसे पहले इसका इफेक्ट आता है इनकम के ऊपर, ठीक है। अब देखो एमएसपी का ये एक एडवांटेज भी हम यहाँ पर, अ, मेंशन करने की कोशिश कर रहे हैं और इफेक्ट भी मेंशन करने की कोशिश कर रहे हैं। देखो अब हम कहते हैं कि यार अगर आप किसान को सिर्फ मार्केट के भरोसे पे छोड़ देते हो, सरकार की कोई इंटरवेंशन नहीं करते। मैंने ये पॉइंट्स थोड़े से इलेबोरेट करके लिखे हैं यहाँ पर, जितना मैं ये लेक्चर दे रहा हूं इसमें पॉइंट सारे इलेबोरेटेड हैं, इसको समराइज करके आपको आंसर में डालना है, ठीक है। अब फार्मर को अगर आपने मार्केट के भरोसे छोड़ दिया तो ये उसके लिए तो खराब होगा ही होगा, पूरी की पूरी इकोनॉमी के लिए दिक्कत हो सकती है, ठीक है। अब देखो जो मार्जिनल और स्मॉल फार्मर्स हैं वो मेजोरिटी ऑफ फार्मर्स हैं इंडिया के अंदर। अब ये जो सेगमेंट है ना मार्जिनल और स्मॉल फार्मर्स का, इनके पास इतनी इकोनॉमिक पावर नहीं होती कि ये अपना सप्लाई रोक लें। फॉर एग्जाम्पल आज प्रोडक्शन हो गई, ठीक है, अब सप्लाई प्रोडक्शन हो गई बम्पर, अच्छी फसल हो गई। अब अच्छी फसल होने की वजह से क्या हुआ, मार्केट के अंदर मंदी आ गई, मार्केट के अंदर मंदी आ गई क्योंकि सप्लाई ज्यादा है, डिमांड कम है। तो अब जो स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर है इसके पास ये कैपेबिलिटी तो है नहीं कि चलो प्राइस गिर गए कोई बात नहीं, हम ना अपने वेयर हाउस में रख लेते हैं, जब प्राइसेस ठीक होंगे ना तब हम बेच देंगे। क्योंकि अगर फार्मर सप्लाई को रोक लेगा तो एक तरीके से उसने आर्टिफिशियली सप्लाई को घटा दिया, और सप्लाई को घटा दिया तो इस वजह से प्राइसेस ठीक हो जाएंगे। लेकिन इंडिया का फार्मर जो है उसके पास तो इस तरह की कोई फैसिलिटी नहीं है। एक तो पास उसके पास इकोनॉमिक पावर नहीं है, हार्वेस्ट होगा, हार्वेस्ट होने के बाद जितनी जल्दी वो मार्केट में बेचेगा उतनी जल्दी उसके पास पैसा आएगा, उतनी जल्दी वो दूसरी फसल लगाने के लिए तैयार होगा। अब उसके पास ऐसा सिस्टम नहीं है कि फालतू पैसे पड़े हैं मेरे पास, चलो ये वाली मैं होल्ड कर लेता हूं और नेक्स्ट क्रॉप की तैयारी करता हूं, जब प्राइस ठीक होंगे तब इसको बेच दूंगा। दूसरी चीज, पैसे हो तो उसके पास फैसिलिटी भी तो नहीं है, वेयर हाउस टाइप की फैसिलिटीज भी तो नहीं है जहां पर वो उसको स्टोर करके रख सके, वो खराब हो जाएगा, बिकेगा ही नहीं। आप अक्सर देखते हो ना न्यूज में आता है कि किसानों ने अपने टमाटर सड़क के ऊपर डाल दिए, ठीक है, फार्मर्स ने टमा-, वो इसीलिए तो डालते हैं क्योंकि उनके पास स्टोर करने के लिए जगह नहीं है, मार्केट में उनको प्राइसेस नहीं मिल रहे।
क्योंकि बम्पर सप्लाई होगी, समझ रहे हो। तो अल्टीमेटली इसका इफेक्ट आएगा फार्मर के ऊपर और अल्टीमेटली पूरी की पूरी इकोनॉमी के ऊपर, क्योंकि आपकी मेजर पॉपुलेशन जो है वो agriculture में इन्वॉल्व है। ओके, तो अगर सडन ड्रॉप होता है बिकॉज ऑफ बम्पर हार्वेस्ट, तो उससे क्या होगा, मार्केट का प्राइस गिर जाएगा और फार्मर की इनकम एडवर्सली इफेक्ट हो जाएगी। Now this affects adversely not only the absolute level of poverty and inequality, the effect spills over to other sectors of the economy as well. ठीक है, क्योंकि किसान के पास अगर पैसा नहीं है, किसान, मैं कह रहा हूं कि यार इंडिया में अगर रफली 50% भी लेकर के चलूं, मैं एक रैंडम एग्जांपल कि भाई 50% पॉपुलेशन agriculture में है, अब इस 50% आबादी के पास अगर हाथ में पैसा नहीं है तो क्या ये मार्केट में जाकर के कुछ और खरीदी करेंगे? क्या ये इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स जो बन रहे हैं, कपड़ा या मशीनरी, उसको खरीदेंगे? इनके पास पैसा ही नहीं है। तो जब इनके पास पैसा नहीं है तो अल्टीमेटली मार्केट के अंदर ओवरऑल मंदी आ जाएगी, इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज में भी मंदी आ जाएगी और पूरी की पूरी इकोनॉमी जो है डाउनवर्ड ट्रेंड में चली जाएगी। तो एमएसपी जो है इनकम इफेक्ट इंप्रूव करती है agriculture के अंदर और पूरी इकोनॉमी को हेल्प करती है। ठीक है, अब मैंने देखो ये रेड में पॉइंट्स क्या हैं, रेड में पॉइंट्स मैंने क्यों लिखे हैं, ये मैंने सिर्फ आपको एक एग्जाम्पल दिया है। मैंने कहा ना मैंने आपको डिटेल में दे रहा हूं यहाँ पर, लेकिन आपको समराइज करना है। तो ये रेड वाले जो पॉइंट्स हैं ये मैं आपको शो करने की कोशिश कर रहा हूं कि यहाँ पर आप किस तरीके से इन पॉइंट्स में से समराइजेशन करके सिर्फ इतने पार्ट को आप अपने आंसर के अंदर लिखें। ठीक है, बाकी पॉइंट मैंने डाला है कि आपको समझ में आ जाए, लेकिन समराइज करके इतना पॉइंट अगर आप लिखते हैं तो आपका आंसर का पॉइंट कंप्लीट हो जाता है। ये मैंने सिर्फ एग्जाम्पल के लिए एक के अंदर ही किया है, नहीं तो आप खुद से कुछ मेहनत नहीं करोगे और लिखोगे नहीं। खुद से जब तक नहीं लिखोगे, चाहे जितने मर्जी मैं एक्सप्लेनेशन कर दूं, जब तक उसको खुद से समराइज करके नहीं लिख पाओगे ना उस वर्ड लिमिट के अंदर। देखो, इन सब्जेक्टिव आंसर्स के अंदर सिर्फ नॉलेज होना इंपॉर्टेंट नहीं है, कम शब्दों में अपनी बात को कह पाना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, कई बार हमारे पास शब्द ज्यादा हो जाते हैं कि यार मेरा तो आंसर 100 वर्ड में खत्म हो गया, बाकी के कहां से लाऊं। कई बार ऐसा होता है कि हमें लगता है कि यार मेरे तो 1000 वर्ड का आंसर हो गया, मैं इसको अब छोटा कैसे करूं। तो दोनों चीजें आनी चाहिए। क्रॉपिंग पैटर्न के ऊपर भी आपका इफेक्ट होता है प्राइसिंग पॉलिसी का। ठीक है, अब इसके अंदर इसका नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों आ जाता है। ठीक है, अब जैसे फॉर एग्जाम्पल दो क्रॉप है, राइस एंड वीट। अब हम ये एज्यूम कर लेते हैं कि इन दोनों क्रॉप्स का जो इनपुट है ना, जो भी सीड वगैरह है, ठीक है, वो चेंज नहीं होते टाइम के साथ ज्यादा, और लैंड जो राइस जहां पर ग्रो किया जा सकता है वहां पर वीट भी ग्रो कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है जी, और टेक्नोलॉजी जो है वीट प्रोडक्शन के लिए जो अवेलेबल है वो राइस प्रोड्यूसर्स के लिए भी अवेलेबल है, उसमें भी कोई डिफरेंस नहीं है। अब अगर ऐसा हुआ कि relatively there is increase in price of wheat in comparison to rice, Would imply higher profits for wheat producer, कि वीट का दाम मार्केट में बढ़ गया लेकिन राइस का उतना नहीं बढ़ा। उसी जमीन पे आप चावल भी उगा सकते हो, राइस भी उगा सकते हो, ठीक है, लेकिन वीट का प्राइस बढ़ गया और चावल का नहीं बढ़ा। तो उससे क्या होगा, लॉन्ग टर्म में फार्मर्स जो हैं वो राइस को प्रोड्यूस करने की जगह वीट की प्रोडक्शन करने लग जाएंगे, क्योंकि उनको दिखेगा कि यार जमीन पे मैं राइस भी ग्रो कर सकता हूँ, वीट भी ग्रो कर सकता हूँ, खर्चे भी मेरे ऑलमोस्ट सेम है, टेक्नोलॉजी राइस के लिए भी सेम है, वीट के लिए भी मेरे को मिल रही है, अल्टीमेटली मैं वो वाली फसल लगाऊं जिसमें मेरे को रिटर्न ज्यादा मिल रही है, ठीक है। तो ये जो आपकी एमएसपी है ना, ये प्राइसिंग पॉलिसी को इंपैक्ट करती है। और शुरू में चलो अब तो हम कहते हैं कि यार 22, क्योंकि हम रिव्यू कर रहे हैं ना एमएसपी पॉलिसी को, जब हम रिव्यू करते हैं तो उसका मतलब ये नहीं होता कि हम सिर्फ साल, पिछले साल दो साल के लिए कर रहे हैं ना। अगर हम ओवर द टाइम देखें नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद से स्पेशली अगर मैं बात करूं आपसे, ठीक है, नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद से अगर आप बात करें, वो हम नेक्स्ट पॉइंट के अंदर भी उसको समझेंगे कि कोर्स सीरियल्स के अंदर प्रोडक्शन काफी कम हो गई, ठीक है। कोर्स सीरियल्स होते हैं ज्वार बाजरा टाइप, उसका रीजन यही था कि अल्टीमेटली किसानों को लगा कि यार ये चावल और वीट वगैरह एमएसपी के अंदर कवर्ड थे और इसके अंदर प्राइसेस भी ज्यादा मिल रहे थे, इंटरनेशनल मार्केट के अंदर भी ज्यादा प्राइसेस मिल रहे थे, तो इसीलिए सरकार ने, इसीलिए लोगों ने क्या किया, चेंज कर दिया। अब पंजाब जैसी स्टेट्स के अंदर सेलिनाइजेशन की प्रॉब्लम इसीलिए हो रही है ना, क्योंकि वहां पर कंटिन्यूअसली राइस ग्रो किया जा रहा है। पंजाब टेक्निकली देखा जाए तो वो राइस प्रोडक्शन के लिए नहीं बना है स्टेट, है ना, तो अल्टीमेटली लेकिन हम कर रहे हैं और उससे क्या हो गया, क्रॉपिंग पैटर्न चेंज हो गया, ठीक है। लेकिन इसका फायदा क्या है कि अल्टीमेटली फार्मर जो है वो सूटेबल क्रॉप को ग्रो करके जो इकोनॉमिकली अगर हम देखें तो वो अपने आप को स्टेटस को इंप्रूव कर पा रहा है। रिसोर्स एलोकेशन के ऊपर इफेक्ट आता है। अब रिसोर्स एलोकेशन से क्या हो गया, अब जैसे हमने पिछले पॉइंट में देखा कि किसान क्या करेगा, वो वो वाली क्रॉप चूज करेगा जो ज्यादा प्रॉफिटेबल है, ठीक है, लेस प्रॉफिटेबल को तो क्यों ही चूज करेगा। और धीरे धीरे क्या होगा, सारे किसान उसको चूज करना शुरू कर देंगे। जब धीरे धीरे मेजोरिटी फार्मर भी उसको ग्रो करना शुरू कर देंगे तो सरकार का ज्यादा ध्यान भी उस फसल की तरफ चला जाएगा, क्योंकि सरकार को अल्टीमेटली फार्मर को सपोर्ट करना है। तो एक तरीके से ना सारे जो रिसोर्सेज हैं वो उस पर्टिकुलर क्रॉप की तरफ शिफ्ट होने शुरू हो जाएंगे, ठीक है। धीरे धीरे ये चीज होगी एंड सारे फार्मर्स उस क्रॉप को ग्रो करना शुरू कर देंगे। ऑलराइट, अब ये कोर्स सीरियल्स के अंदर जैसे मैंने आपको बताया 1990 से पहले क्या होता था, हमारे यहाँ पर अच्छा खासा कोर्स सीरियल्स का प्रोडक्शन किया जाता था, क्योंकि पुअर पुअर फूड इसको किया जाता है, दाम में भी सस्ता है और ग्रो इंडियन क्लाइमेट के हिसाब से इसको ग्रो भी आप बहुत ज्यादा जगहों पर कर सकते हो, सॉइल की फर्टिलिटी भी मेंटेन करता है। लेकिन 1991 में क्या हुआ, इकोनॉमी ओपन होगी, रेस्ट्रिक्शंस कम होती गई एक्सपोर्ट वगैरह के ऊपर, एमएसपी पॉलिसी के अंदर पहले स्टार्टिंग में जो राइस वीट जैसी क्रॉप्स थी उनके ऊपर रिटर्न काफी ज्यादा दिया जा रहा था, तो अल्टीमेटली उससे क्या हुआ, कोर्स सीरियल्स की प्रोडक्शन कम हो गई। लेकिन अब एमएसपी में फर्दर इसमें आप क्या पॉइंट मेंशन कर सकते हो कि एमएसपी ने अब बाजरा और ज्वार जैसी जो क्रॉप्स हैं उसको भी ड्यू अटेंशन दिया जा रहा है, उसके लिए भी ल्यूक्रेटिव एमएसपी प्राइसेस ऑफर किए जा रहे हैं ताकि फार्मर्स को एनकरेज किया जा सके कि वो इस तरह के न्यूट्री कोर्स सीरियल्स को भी ग्रो करे। ठीक है, तो इस तरीके से आप उसको मेंशन कर सकते हो। इनकम डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर इसका इफेक्ट आता है, ठीक है, एमएसपी का। अब एमएसपी का इनकम डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर पॉजिटिव और नेगेटिव इफेक्ट दोनों होता है। पॉजिटिव इफेक्ट को इस तरीके से समझो, अगर agriculture प्राइस इंक्रीज कर रहे हैं, अच्छा एमएसपी दे रहे हो आप, ठीक है, तो एमएसपी दे रहे हो तो यानी कि agriculture के अंदर प्राइसेस इंक्रीज हो रहे हैं, तो उससे देखो तीन मेजर फायदे होंगे। एक तो जो agriculture के प्रोड्यूसर हैं यानी कि किसान है, उसकी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगी। अगर उसकी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगी तो तीन चीजें होंगी। एक तो agriculture के अंदर इन्वेस्टमेंट एनकरेज होगी, दूसरा क्रॉपिंग पैटर्न अभी हमने देखा कि वो चेंज हो जाएगा मोर प्रॉफिटेबल क्रॉप के लिए, और तीसरा क्या होगा, रिसोर्सेज भी प्रॉफिटेबल क्रॉप में डाइवर्ट हो जाएंगे। ये एक तरह से समराइजेशन है जो हमने पॉइंट्स पीछे किए हैं। दूसरी चीज क्या होगी, अब ये फार्मर को तो फायदा हो गया, लेकिन जो रियल इनकम ऑफ कंज्यूमर है, जो खरीदार है, जो ग्राहक है, उसको तो डिक्रीज होगा, क्योंकि अगर एमएसपी बढ़ा है, ठीक है, या मार्केट के अंदर रेट बढ़े हैं, तो अल्टीमेटली वो रेट पड़ना तो ग्राहक के ऊपर ही है ना, कंज्यूमर के ऊपर ही बढ़ना है ना, ठीक है। तो इससे क्या होगा, इससे जब कंज्यूमर के पास कम पैसा होगा तो वो कम गुड्स एंड सर्विसेज डिमांड करेगा। तो एक तरह से जो इंडस्ट्रियल गुड्स हैं, जो यहां पर फार्मर की इनकम बढ़ने से गुड्स के अंदर डिमांड बढ़ेगी, लेकिन दूसरी तरफ कंज्यूमर जो है उसकी इनकम घट रही है तो उसकी डिमांड कम हो जाएगी इंडस्ट्रियल गुड्स एंड सर्विसेज की। इसकी वजह से पॉवर्टी एंड इनइक्वालिटी की प्रॉब्लम जो है वो फर्दर इंक्रीज कर सकती है, ठीक है। तीसरा इंपैक्ट आएगा input cost of industrial producers, ठीक है। अब जो इंडस्ट्रीज ऐसी हैं जो agriculture के ऊपर डिपेंडेंट है फॉर रॉ मटेरियल, अब क्योंकि प्रोड्यूस महंगा हो गया है तो रॉ मटेरियल महंगा हो जाएगा, रॉ मटेरियल महंगा हो जाएगा तो अगेन क्या होगा, उसकी वजह से जो गुड्स की कॉस्ट है वो राइज कर जाएगी, ठीक है। एंड डिमांड कम हो रही है और गुड्स की कॉस्ट राइज कर रही है, तो अल्टीमेटली उससे क्या होगा, जब डिमांड तो बढ़ रही है, डिमांड घट रही है, सॉरी डिमांड घट रही है और गुड्स की कॉस्ट बढ़ रही है, तो कंपनियां क्या करने की कोशिश करेंगी, वो आउटपुट को भी डिक्लाइन करेंगी क्योंकि डिमांड उतनी रही नहीं और उससे नौकरियां भी कम होंगी। तो हम जो कहते हैं कि हमें पॉपुलेशन को agriculture सेक्टर में अभी भी हम बोलते हैं कि यार ज्यादा पॉपुलेशन हमारी agriculture के ऊपर डिपेंडेंट है, इसको हमें इंडस्ट्रियल और सर्विस सेक्टर के अंदर लेकर के आना है। तो जब इंडस्ट्रियल सेक्टर के अंदर इंप्लॉयमेंट क्रिएट होने की जगह कम होनी शुरू हो जाएगी तो आप कैसे करोगे डाइवर्सिफिकेशन, तो वो एक प्रॉब्लम आ जाएगी। उसके अलावा इनकम डिस्ट्रीब्यूशन में एक पॉजिटिव इंपैक्ट आ जाएगा टेक्नोलॉजी का इफेक्ट, क्योंकि प्रॉफिटेबिलिटी है तो प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी एंड न्यू टेक्नोलॉजीज इंट्रोड्यूस होंगी, तो एमएसपी उसमें में हेल्प करता है। इंटरनेशनल कॉम्पिटिटिवनेस, अभी ये देखो इसके अंदर क्या है कि अगर हम मार्केट के डिमांड एंड सप्लाई के हिसाब से हमारे रेट नहीं सेट हो रहे, हम एमएसपी दे रहे हैं, तो उससे एक नुकसान होता है कि हमारा जो agriculture है वो इनकॉम्पिटिटिव बन सकता है ग्लोबल मार्केट के अंदर, ठीक है। तो वो भी एक पॉइंट आ जाता है इसके अंदर। अब थोड़ा सा डेटा का तड़का लगाना है, ठीक है। अब हमें एमएसपी पॉलिसी को सपोर्ट भी करना है ना थोड़ा, कि देखो एमएसपी पॉलिसी सरकार कितना ज्यादा एक्टिव है एमएसपी पॉलिसी के लिए, तो आप इस तरह के पॉइंट्स डाल सकते हो कि रिव्यू दे रहे हो ना, क्योंकि आप तो आप इनमें से कुछ पॉइंट्स डाल दोगे तो एग्जामिनर को हो जाएगा कि हाँ यार इसको करंट के बारे में भी पता है कि एमएसपी जो पैडी का है 2013-14 में 1310 का था, 2022-23 में जो अनाउंस हुआ है 2040 का हो गया है, 56% से बढ़ा। वीट का 1350 था 13-14 में और 2015 हो गया 22-23 में 49% से बढ़ा। Sunflower, soybean, groundnut, sunflower, soybean और ग्राउंडनट के जो प्राइसेस हैं 2013-14 के मुकाबले 72, 88 और 46% बढ़े। मेज के 1310 थे 13-14 में, 1962 हो गए हैं 22-23 में, 50% इंक्रीज एमएसपी में देखने को मिला। तो ये आप सपोर्ट कर सकते हो। उसके बाद कुछ इश्यूज भी मेंशन कर देंगे कि इश्यूज क्या हैं एमएसपी के साथ जो एसोसिएटेड है। सबसे पहले लिमिटेड एक्सटेंट, अभी भी हम देख रहे हैं कि सिर्फ 23 क्रॉप्स इसके अंदर कवर्ड हैं और इन 23 में से भी ना सबसे ज्यादा जो फुटेज मिलता है ना वो राइस और वीट को ही मिलता है। सबसे ज्यादा प्रोक्योर भी इसी को किया जाता है क्योंकि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंदर राइस और वीट आप सप्लाई करते हो मेजरली, ठीक है, और सबसे ज्यादा कंसंट्रेशन इसी के ऊपर रहता है। और बाकी क्रॉप्स के लिए तो जो बाकी 23 क्रॉप्स के अंदर जो बाकी क्रॉप्स हैं उनमें तो एड हॉक और इनसिग्निफिकेंट वे में उसमें एमएसपी के अंदर काम होता है। इंप्लीमेंटेशन इनइफेक्टिव है। अब एक शांता कुमार कमेटी बनी थी 2015 में, इन्होंने अपनी रिपोर्ट दी थी। इस कमेटी ने क्या बोला कि सिर्फ 6% किसान ऐसे हैं जिनको एमएसपी मिलता है, बाकी के 94% फार्मर देश के ऐसे हैं जिनको एमएसपी के बेनिफिट ही नहीं मिल रहे। तो किस काम की हुई भैया एमएसपी पॉलिसी, ठीक है। जैसे कि हमने पीछे देखा कि agriculture को वीट एंड पैडी डोमिनेटेड बना रहा है क्योंकि कंसंट्रेशन मेजर उधर है, तो उसकी वजह से क्या होता है बाकी क्रॉप्स ग्रो करने के लिए फार्मर डिस्करेज होते हैं और इसी वजह से आपकी agriculture के अंदर क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन नहीं आ पाता। मिडल मैन डिपेंडेंट काफी ज्यादा है एमएसपी प्रोक्योरमेंट, मिडल मैन हो गए, कमीशन एजेंट्स हो गए, एपीएमसी ऑफिशियल्स हो गए, इन सबने एक जो है अपना ग्रुप बनाया हुआ है एंड अल्टीमेटली स्मॉल फार्मर्स को बड़ी मुश्किल होती है इस मिडल मैन और जो कमीशन एजेंट्स का जो जाल है उससे अपने आप को प्रोटेक्ट करने में। कंपटीशन किल करता है, ये एक जो कैपिटलिस्ट अप्रोच का क्रिटिसिज्म है इसका कि सरकार के इंटरफेरेंस की वजह से कंपटीशन नहीं आ पाता मार्केट में, और कंपटीशन नहीं आ पाता तो इंप्रूवमेंट नहीं आ पाती। कंपटीशन होता है तो इंसान इंप्रूव करने की कोशिश करेगा ताकि उसको बेटर उसके रिजल्ट्स मिले। बट यहाँ पर तो सरकार ने बोल दिया कि हम तुमको एमएसपी देंगे, तो किसान के लिए पास एक इंप्रूवमेंट का स्कोप थोड़ा कम हो जाता है। उसको लगेगा कि हाँ यार मेरे को एमएसपी तो मिल ही जाएगा, मुझे क्या क्वालिटी से लेना और क्या सब चीजों से करना है ना। उसके बाद फाइनली आप अपने आंसर के अंदर कंक्लूड कर सकते हो। आप एमएसपी पॉलिसी को पहले तो बोल दो कि इंपॉर्टेंट है क्योंकि फ्लोर प्राइस सेट करती है और फार्मर्स को प्रोटेक्ट करती है, ठीक है, इंसेंटिव है for many of the crops जो डिजायरेबल है, न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी के लिए कोर सीरियल्स को भी एनकरेज करती है एमएसपी अनाउंस करके सरकार। आप इसमें एक सजेशन टाइप भी डाल सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पर uh, डाला है, ठीक है, कि जो एमएसपी के इश्यूज हैं उसको आपको थोड़ा कम करना पड़ेगा, ठीक है, agriculture प्राइसिंग पॉलिसी के अंदर उसमें चेंजेस लेकर के आने पड़ेंगे। और one of the processes can be जो भावांतर भुगतान योजना का मैंने यहाँ पर एग्जांपल लिया है, मध्य प्रदेश की जो स्कीम है, इसके अंदर बेसिकली क्या होता है, सरकार डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होती। अब भावांतर भुगतान योजना क्या कहती है कि फॉर एग्जाम्पल सरकार ने बोला कि एमएसपी है एक हजार रुपए और मार्केट रेट है आठ सौ रुपए। तो अब पहले सरकार क्या करती है कि यार चलो हजार रुपए पे हमें सब खरीदना है, कोई दस किलो चावल ले आया तो हमें वो दस किलो चावल हजार में खरीदने हैं, ठीक है। उससे क्या होता है, कंपटीशन भी नहीं होता और प्राइवेट सेक्टर को भी एनकरेज नहीं कर पाते, ठीक है। तो सरकार ने क्या बोला कि कोई बात नहीं, फार्मर को क्या बोला कि तू आठ हजार हमने रेट सेट किया और मार्केट में आठ सौ रुपया मिल रहा है ना, तू ये आठ सौ रुपया पकड़ ले, तू ये आठ सौ रुपया पकड़, ठीक है, आठ सौ रुपये में ये मार्केट रेट में बेचते, बाकी का जो दो सौ रुपया बचा ये हम तेरे को दे देंगे। इससे क्या होता है, सरकार की जिम्मेदारी थोड़ी कम हो जाती है। अभी क्या है, सरकार के जो वेयर हाउसेज हैं वो भरे पड़े हैं। आप न्यूज में देखते हो कि हर साल इंडिया के अंदर कितना हजारों लाखों टन खाना जो है वो फूड वेस्टेज हो जाता है, क्योंकि वो वेयर हाउसेज में ही पड़ा रह जाता है, है ना। तो सरकार क्या कहती है कि इतना ज्यादा स्टोरेज का भी खर्चा हम बढ़ाते हैं, प्राइवेट सेक्टर को इसके अंदर एनकरेज करते हैं, हम सारा हम खरीद के रखेंगे क्या, हम खा थोड़ी लेंगे उसको। तो ऐसा करते हैं ना, मार्केट रेट पे इनको खरीदने देते हैं, जो कम ही रह जाएगी वो हम किसान को दे देंगे, ठीक है। तो ये आप एक पॉजिटिव सजेशन देकर के आपने आंसर को खत्म कर सकते हो, ठीक है। अब ये पॉइंट्स मैंने आपको बहुत सारे दे दिए, अब इसको आंसर की फॉर्म में ढालना भी एक चैलेंज है। तो अब आप ये आंसर की फॉर्म में ढाल करके मेरे को टेलीग्राम के ऊपर शेयर जरूर करेंगे। अगला क्वेश्चन जो आपके साथ डिस्कस किया जाएगा, जिसके आंसर्स आप मुझे लिख करके भेज सकते हैं, enumerate and explain factors affecting cost of marketing of agriculture produce. 400 words के अंदर ये आंसर लिखेंगे, 10 मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा, ठीक है बेटा। चलो जी, तो यहाँ पर अब लेक्चर को हम एंड करेंगे। अगर सेशन देखने में मजा आया हो तो एक तो कमेंट करके लिख देना कि सर अच्छा लगा, गंदा लगा हो तो वो भी लिख देना कि सर कमी थी सेशन के अंदर, गाली गलोच करे बिना।
चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, हो सके तो दोस्तों के साथ शेयर कर देना, एक थोड़ा पॉजिटिव माइंडसेट जो है क्रिएट होता है। चलिए मिलेंगे हम नेक्स्ट सेशन में। एंड टेलीग्राम का लिंक आपके पास है, ज्वाइन कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में, Whatsapp कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत हो। चलिए टेक केयर।